Hi guys, welcome back with another blog. I hope आप सब ठीक होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आज बहुत दिनों के बाद हम वीडियो बनाने वाले हैं। I know मैं बहुत ज़्यादा बिजी हो चुकी थी और uh, मतलब बिल्कुल टाइम ही नहीं मिल रहा था वीडियोस बनाने का। तो अब मैंने सोचा फाइनली अब हम बैक टू ट्रैक आ चुके हैं। I know मैंने हो सकता है बहुत बार बोल दिया आप लोगों को, बट इस बार सच में बैक ऑन ट्रैक, सारी वीडियोस एवरी डे जैसे पहले आती थी वैसे ही आने वाली है। कोई भी दिन हम स्किप नहीं करेंगे। बहुत सारी चीज़ें हमने मिस कर दिया इस टाइम फ्रेम में, जो कि अब हम बैक टू बैक कवर करने वाले हैं। तो आज की वीडियो ये लेटेस्ट express entry ड्रॉज के बारे में होने वाली है जो बैक टू बैक आए हैं। बहुत ही अभी ये जो रिसेंट वाला है उसका कट ऑफ थोड़ा सा लो रहा है एज कंपेरेटिवली जो पहले आता था। इस वीडियो में हम उन्हीं के बारे में जो लेटेस्ट ड्रॉज आए हैं उसके बारे में बात करेंगे कि कट ऑफ क्या रहे हैं, ऑक्यूपेशन बेस्ड थे या जनरल थे, और आगे का प्रोसेस क्या रहने वाला है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। Let's go. But video को स्टार्ट करने से पहले एज यूजुअल मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, चैनल पे नए आए हो तो चैनल को SBSCRIBE, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। अगर मेरे साथ अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हो, किसी चीज़ को लेकर कोई डिस्कशन करना चाहते हो, तो डेफिनेटली आप मेरे साथ अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हो। उसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसका लिंक आपको मेरी instagram की बायो में भी मिल जाएगा। अब फटाफट से वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
तो सबसे पहले तो आप Canada डॉट सी ए की वेबसाइट पे जाके अपना जो है, अ, लेटेस्ट वाला ड्रॉ जो है वो चेक कर सकते हो। बहुत सारी वीडियोस में मैंने आपको बताया है कि अगर आपने प्रीवियस राउंड्स चेक करने हैं तो वो कैसे कर सकते हो। अ, मोस्टली आपको पता ही होगा अब। तो ये जो लेटेस्ट वाला मैं आपको, आ, बताना चाह रही हूँ वो स्टेम ऑक्यूपेशन बेस्ड था, जो कि तीन चार दिन पहले ही आया है, अ, अप्रैल इलेवेंथ को आया था, ठीक है, जिसमें इनविटेशंस बहुत ही ज़्यादा इशू हुए हैं। बहुत ज़्यादा मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जो इससे पहले वाले ड्रॉज आए थे उनमें हज़ार पंद्रह सौ के बीच में ही थे इनविटेशन, बट इस वाले में फोर्टी फाइव हंड्रेड जो है इनविटेशंस इशूड हुए हैं। और जो कट ऑफ रहा है वो लोएस्ट रहा है, फोर हंड्रेड एंड नाइन्टी वन का रहा है। अब बहुत सारे लोगों को ये भी कंफ्यूजन होगी कि स्टेम ऑक्यूपेशन में एक्चुअली कौन से, आ, लोग आते हैं, कौन सी ऑक्यूपेशंस आती हैं। स्टेम में यानी कि S stands for science, T stands for technology, education and, uh, जो है mathematics, M is in mathematics, ठीक है। तो ये जो चारों पांच, अ, ऑक्यूपेशंस आती हैं ये स्टेम में आती हैं, ठीक है। और टेक्नोलॉजी में बहुत सारी ऑक्यूपेशंस आती हैं, उसकी आपको कंप्लीट लिस्ट चाहिए तो मुझे कमेंट करना, मैं आप लोगों को, अ, कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगी, ठीक है। और उससे पहले like right before the eleventh of April, tenth April को ड्रॉ आया था जो कि जनरल का ड्रॉ था। बहुत सारे लोग मुझे ये भी पूछते हैं कि जनरल का ड्रॉ कौन सा होता है। तो जनरल का ड्रॉ होता है जिसमें सारी ऑक्यूपेशंस आ जाती हैं, डजेंट मैटर कि आप कौन सी ऑक्यूपेशन में, आ, मतलब, आ, काम कर रहे हो या कौन सी ऑक्यूपेशन में हो, बट एक चीज़ और, अब यहाँ पे बहुत सारे कंफ्यूज होंगे लोग, ऑक्यूपेशन कोई भी हो but that has to be a category under zero one two three tier, ठीक है, क्योंकि जो express entry है उसकी एलिजिबिलिटी ही zero one two three tier है, ठीक है, तो वो सारे आ जाते हैं। जिसका कट ऑफ रहा था 549 और इसमें इनविटेशंस इशूड हुए थे 1280, 1280, ठीक है। उससे पहले ट्वेंटी सिक्स्थ मार्च को जो कट ऑफ, जो सॉरी ड्रॉ आया था, जो कि बहुत ही ज़्यादा लो था, मतलब इससे लो तो और क्या ही हो सकता है, 388। अगर किसी ने मतलब ट्वेल्थ करी हुई है, आइल्स में बहुत अच्छे बैंड नहीं भी हैं, तब भी आपके 388 बन जाते हैं। अगर आप बहुत अच्छे आइल्स में बैंड ले लेते हो ट्वेल्थ वाले, तो आपका अराउंड 400 स्कोर आराम से बन जाता है। और अगर किसी ने बैचलर्स करी है और ऊपर से आइल्स में बैंड अच्छे आ जाते हैं तो 420, 30, 40 डिपेंडिंग ऑन कि आपके कितने अच्छे स्कोर हैं, ठीक है। तो 388 तो बहुत ही आराम से बन जाते हैं। बट ये French language proficiency based draw था, इसीलिए मैं आप लोगों को बार बार बोलती हूँ कि जो लोग अभी जिन्होंने अपना वर्क परमिट स्टार्ट किया है, मतलब अभी उनको वर्क परमिट मिला है, अगर अभी आपके पास, क्योंकि एक साल तक तो आप वैसे ही express entry के अंडर फाइल नहीं लगा सकते हो जब तक आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस नहीं हो जाता, तो उस एक साल में अगर आप साथ साथ में फ्रेंच सीख लो तो आपको अगर कुछ भी ना हो ना तो आपको कम से कम फ्रेंच के वैसे पॉइंट मिल जाएंगे, एटलीस्ट आपका जो स्कोर है वो बढ़ जाएगा, राइट। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिए। और बैक टू बैक ऐसे तो हम पीछे जाएंगे तो बहुत ज़्यादा निकल आएंगे। 26 से पहले 25 को भी ड्रॉ आया था, वो भी जनरल का था। तो मैं जो देख रही हूँ, जो मैंने ऑब्जर्व किया है, ऑन एन एवरेज एक के बाद एक ड्रॉ आ रहा है और ऑन एन एवरेज एक महीने में दो जनरल ड्रॉ आ रहे हैं और दो ऑक्यूपेशन बेस्ड ड्रॉ आ रहे हैं, ठीक है। और आपको उसी हिसाब से चलना है, मतलब अगर ऑक्यूपेशन, अब ये देखो ट्रांसपोर्टेशन का on the in fact sorry in fact कि मार्च में तो तीन जनरल के ड्रॉ आए हैं और तीन ही ऑलमोस्ट ऑक्यूपेशन बेस्ड आए हैं, राइट। तो मतलब फ्रेंच लैंग्वेज का जो है वो ऑलमोस्ट एवरी मंथ ही आ रहा है। तो मतलब अगर अब ये देख लो, जो ट्वेंटी नाइन्थ को फ्रेंच का आया था वो 336 का था और मतलब कि उससे भी लो था, राइट। तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करो कि आप फ्रेंच सीखो, राइट। क्योंकि ऑक्यूपेशन, अगर किसी हम पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन की बात करें, अगर आप किसी ऑक्यूपेशन में अभी नहीं हो तो उस पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन में जाना किसी के लिए अभी हार्ड है, क्योंकि एकदम से कोई ऑक्यूपेशन चूज़ करना, फिर उसको मतलब उसमें पॉइंट गेन करने के लिए सोचना, it's hard. आप इतनी जल्दी किसी ऑक्यूपेशन में स्विच नहीं कर सकते हो जितनी जल्दी आप फ्रेंच सीख सकते हो, राइट।
तो इन बातों को ध्यान में रखते अपनी पीआर को कंसिडर कीजिए। पीआर के रूल काफ़ी हार्ड हो रहे हैं आजकल हर जगह पे ही मोस्टली, तो उन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं आप लोगों को बोलती हूँ कीप दैट इन माइंड। आप बहुत ही ध्यान से सारी चीज़ों को सोच के ही अपना देखिए, ठीक है जी। तो यही मैंने आप लोगों के साथ आज की वीडियो में शेयर करना था जो लेटेस्ट ड्रॉज आए हैं।
तो ये था हमारे लेटेस्ट express entry ड्रॉज की वीडियो जो हमारे रिसेंटली आए हैं, बैक टू बैक आए हैं, kind of back to back ही हैं, क्योंकि पीछे जो है express entry के ड्रॉज बिल्कुल ही बंद कर दिए थे। जब से आपने मेरी लास्ट वीडियो मेरे ख्याल से देखी होगी, जब से गवर्नमेंट ने ये अनाउंस किया था कि इस बार मोर CEC ड्रॉज आएंगे, यानी कि कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास वाले ड्रॉज आए थे आएंगे, उस, आ, उस, उस अनाउंसमेंट के बाद काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया है। इनफैक्ट ड्रॉज कोई मिस नहीं हुए हैं, जनरल का भी ड्रॉ आया है, अब स्टेम वाला भी आ गया। होपफुली अब मुझे जो लगता है एक दो महीने में ट्रांसपोर्टेशन के बेस्ड भी ड्रॉ आएगा, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो। आगे की वीडियो के लिए स्टे ट्यून्ड, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैं आप लोगों के साथ आगे की वीडियोस में शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा और हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है। That's all for today. Thank you so much guys for watching this video. I hope आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दो। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगले ब्लॉग में अगली वीडियो के साथ। Bye bye.